गाइस सर्दिया आ चुकी है और हमें पता है कि आप अपने लिए एक बेस्ट रूम हीटर सर्च कर रहे हैं तो शायद अब आपकी ये तलाश खतम होने वाली है क्योंकि हम विंटर्स के लिए बहुत ही यूसफुल वीडियो रेडी कर रहे हैं वाटर हीटर्स पर हम ओल्रेडी वीडियो बना चुके हैं इस वीडियो में आपको बताओंगा थिरी बेस्ट रूम हीटर्स के बारे में जो कि हमने काफी सारे रूम हीटर्स को कंपेर करने के बाद ये छोटी सी लिस्त आपके लिए रेडी की है इन गाइस चेनल को सब्सक्राइब भी कल लेना क्योंकि एसी ही और भी यूसफुल वीडियोस आपका वेट कर रही है चलिए स्टार्ट करते हैं लास्ट से थर नंबर पर है और पट OEH 1220 इसका डिजाइन आप देख सकते हैं चलिए इसके फीचर्स की बात करते हैं आप इसे आइडियल 200 to 250 स्कॉायर फिट के रूम के लिए यूस कर सकते हैं और एक बहुत ही अच्छा बेनिफिट इस रूम हीटर में मिलता है आप इसे 1000 वाट पर भी यूस कर सकते हैं और 2000 वाट पर भी यूस कर सकते हैं जो की बहुत ही अच्छी बात है और डूरेबल बनाता है इस रूम हीटर को थर्मो इस्टेट कट आउट का भी फीचर इसमें दिया गया है जिससे की टेमप्रेचर ज्यादा होने पर ये आटोमेटिकली ओफ हो जाएगा इसमें जो थोड़ा सा मुझे कॉन्स लगा वो ये है कि इसमें बिलोवर की जगा फेन यूस किया गया है जिसकी वज़या से ये थोड़ी सी नोईज करेगा अज कंपेर टू बिलोवर और इसका डाइमेंशन आप देख सकते हैं 9.4 इंच लेंथ 8.6 इंच वीट and 4.6 इंच हाइट वन येर की वारंटी रहेगी ओवर ओल गाइस बेस्ट रूम हीटर है आप इसे कंसिडर कर सकते हैं बट आपको थोड़ इसे नोईज सुनने को मिलेगी एन गाइस एक चीज तो हम भूल ही गए वो है इसकी प्राइज इसकी प्राइज रहेगी अप प्रोक्स 1000 रूपीज ये तीनो ही रूम हीटर्स एमाजोन पर अवेलिबल हैं तो एमाजोन के जो बेस्ट सेलर्स हैं उनके लिंक में नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में डाल दूँगा आप वहाँ से इन्हें चेक कर सकते हैं और परचेस भी कर सकते हैं सेकिन नमबर पर है मिनी वोल हीटर आप देख सकते ही कि इसका काफी छोटा रिजाइन है पर ये छोटा पेक बड़ा धमाका है और इसकी प्रैज रही गिया प्रोक्स 700 रूपीज और गाइस ओन्लाइन प्रोड़क्स की प्रैज थोड़ी बहुत उपर नीचे कम ज्यादा होती रहती है तो आप चेक कर लीजिएगा जब भी आप वीडियो देख रहे हों इसे आप यूज कर सकते हैं 100 to 150 स्क्वार फिट के रूम के लिए या आप इसे अपनी कार में भी यूज कर सकते हैं बिकोज गाइस इसका साइज बहुत ही छोटा है और आप इसे easily कहीं पर भी ले जा सकते हैं और आपको इसे सिर्फ simply board में पिलग करना होगा आप इसमें temperature भी control कर सकते हैं और साथ ही इसमें timer setting भी दी गई है आप इसमें 1 to 12 hours के बीच में अपने according time भी set कर सकते हैं जब तक भी आपको इसे use करना हो LED display इसमें रहेगी तो display में आप इसका temperature टाइमर ये सब चेक कर सकते हैं और इसका operating power रहेगा only 400 watt thermo state cutout भी इसमें दिया गया है और इसका dimension आप देख सकते हैं बट गईस एक चीज में आपको बता दू कि इस product की आपको warranty नहीं मिलेगी पर अगर आप इसे Amazon से अगर purchase करते हैं तो जो Amazon की return policy होती है जो की something 10 दिन की होती है तो आप सिर्फ Amazon की return policy में ही आप इसे return कर सकते हैं उसके बाद इसकी कोई warranty नहीं रहेगी बट overall guys मुझे ये काफी अच्छा लगा आप इसे easily कहीं पर भी ले जा सकते हैं कहीं पर भी use कर सकते हैं काफी छोटा साइज है जैसे कि मैंने कहा था कि छोटा पे एक बड़ा धमाका तो आप इसे consider कर सकते हैं प्राइज भी ज्यादा नहीं है चलिए अब आगे बढ़ते ह इस वीडियो का थोड़ी भी अच्छी लग रही हो तो एक लाइक भी कर देना अब नमबर वन पर है Amazon की तरफ से आने वाला ये रूम हीटर इसकी प्राइज रहीगी अप्रोक्स 1000 रूपीज इसका भी डिजाइन आप देख सकते हैं इसे आप वर्टिकल भी यूज कर सकते ह हैं जो भी आपकी requirements हो something 10 feet तक इसका air throw रहेगा operating power रहेगा 2000 watt and guys eco cheese की इसमें blower यूज के गए हैं तो इसमें आपको noise बहुत ही कम सुनने को मिलेगी as compared to fan यह light weight है इसका weight रहेगा only 1.15 kg thermostat cutout भी रहेगा automatic protection के लिए इसका dimension आप देख सकते हैं one year की warranty रहेगी overall guys इसमें बहुत ही features दिए गए हैं पर मैं बता दू कि आप इसे only 2000 watt पर ही use कर सकते हैं आप अपने according air adjust कर सकते हैं और operating power इसका 2000 watt ही रहेगा so guys I hope आपकी इस वीडियो से काफी help हुई होगी और अब आप अपने लिए एक best room heater purchase कर सकते हैं link में description में डाल दूँगा आपके लिए so guys वीडियो को like क करना channel को subscribe भी कर लेना क्योंकि एसी ही useful videos आपको और भी मिलने वाली है तो चलिए आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए good bye